हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का आज की कथा में हार्दिक स्वागत है भगवान स्रिक्रिष्ण और शीमतीराथर अनिकी कृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे 3 जनवरी 2024 आज है बुधवार का दिन और आज आप सुनेंगे पौश मास की कथा का आठवाध्याए और पौश मास की कथा में आजकल हमारी चर्चा हो रही है अयोध्यापुरी में जो परम, पावन, पवित्र, तीर्थर्ष्थल है उन तीर्थों से संबंतित जो पौरानी कथाएं हैं उनके विशे में कथा प्रारंब करूं इससे पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ अगर आप लोग वीडियो देखते हैं आप लोगों को कथाएं अच्छी रगती हैं तो वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए क्योंकि आपके एक एक लाइक्स एक एक कमेंट्स मेरे लिए बहुत महित्पोर्ण होते हैं यू समझ लीजिए कि ये मेरे लिए उर्जा का स्टोत है जिनकी वज़े से मैं व्यस्ततम जीवन में भी आपके लिए ये वीडियो बनाती हूँ तो आप लोग अगर वीडियो देख रहे हैं तो लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिए और कमेंट भी कीजिए इसके साथी वीडियो को शेयर भी कीजिए जिसे की ज़्यादा से ज़्यादा भक्तों तक ये वीडियो पहुँच सके और अब भगवान श्री राम का ध्यान करके आज की इस कता का श्रमण करते हैं घोशार्क तीर्थ से पस्चिम दिशा में रतिकुंड नामक प्रसिद्य तीर्थ है जो सब पापों को हरने वाला है उससे पस्चिम कुशुमायुद कुंड है जो समस्ट मनोर्थों की सिध्धी के लिए प्रसिद्ध है जो पति-पत्नी इन दोनों कुंडों में श्नान करते हैं वेरति और कामदेव के समान सुंदर होते हैं कुसुमायुद कुंड से पस्चिम दिशा में मंत्रेश्वर तीर्थ है उसमें श्नान करके जो मनुश्य मंत्रेश्वर का दर्शन करता है वो परमगती को पाता है उससे उत्तर कुमुद और कमलों से सुशोबित एक सुन्दर शरोवर है जिसमें किये हुए श्नान और दान अनेकों प्रकार के फल देने वाले है चैत्रमाज की शुकलेपक्ष की चतूर दर्शी को वहां की वार्शिक यात्रा उत्तम मानी गई है मंत्रेश्वर की महिमा का कोई भी भलिभाती वर्णन नहीं कर सकता सुगंधित पुष्प, धूप, चंदन, आदी उपचारों से उनका प्रयत्न प्रुवक पूजन करना चाहिए वे संपुण कामनाओं और प्रयोजनों को सिद्ध करने वाले हैं उनके पूजन से मुक्ति हो जाती है वहीं पूर्वदिशा में महारत्न नामक तीर्थ है जो सब तीर्थों में उत्तम है उसमें स्नान, दान और ब्रामभर पूजन करने से समस्ति कामनाओं की सिद्धी होती है भादो कृष्णा चतुर दशी को वहां की वार्षी की आत्र होती है उससे नरित्य कोण में दुर्भर शरोवर है जहां स्नान करने से मनुष्य स्वर्ग लोग को प्राप्त करता है महारत्न और दुर्भर इन दोनों तीर्थों में भक्तिभाव से स्नान करके नील कंठ महादेव जी का गंद पुष्प आदी के द्वारा भली भाती पूजन करना चाहिए पारवती सहित भगवान शिव का ध्यान करके मनुष्य सब कामनाओं को शिक्र पाकर सदैव शिव लोग में निवास करता है भादो कृष्ण पक्ष की चतुर दशी को जो मनुष्य स्रध्धा सहित विधी पुरवक शिव पूजा तथा ब्राम्भर पूजा विशेश रूप से करता है वो शिव लोग में निवास करता है भगवान विश्णु और शिव उसके उपर प्रसन्न होते हैं जिनके स्मरण मात्र से मनुष्य सब पापों से मुख्ध हो जाता है दूर्भर स्थान में इशान कोड में महाविध्या नामक महान तीर्थ है उसके दर्शन मात्र से मनुष्यों के हाथों में सब सिध्यां उपस्तित हो जाती है महाविद्या के आगे सरुवर में श्नान करके जो महाविद्या का श्रध्धा और भक्ति से दर्शन करता है वो परमगदी को प्राप्त करता है वही सुप्रसिद्ध सिध्ध पीठ है वहाँ उत्तम भक्ति भाव से पूजा करनी चाहिए और जो पवित्र मनुश्य वहां स्रध्धा से शिव, शक्ती, गणपती तथा भगवान विश्णु के मंत्र को एकागरचित होकर जपता है उसको सदा सिधी प्राप्थ होती है आश्विन मास के शुक्लपक्ष के नवरात्र में वहां की यात्रा करके मनुश्य सब पापों से मुख्ध हो जाता है उसके समीप ही छीर कुंड में दुखधेस्वर नाम से प्रसिद्ध भगवान शिव विराजमान है उस चीर संगम कुंड का सीता जी ने बड़ा सतकार किया है इसलिए सीता कुंड के नाम से भी उसकी प्रसिद्धी हुई है सीता कुंड में शनान करके राम लक्षमन और दुखधेस्वर नात का पूजन करके मनुश्य सब मनोर्थों को पा लेता है जेश्ट माज की चतूर दशी को वहां की वार्षिक यात्रा संपन्न होती है वहां पुर्वदिशा में सुग्रीव द्वारा निर्मित एक उत्तम तीर्थ है जो तपो निधी तीर्थ के नाम से विख्यात है उसमें स्नान दान करके श्री राम चंद्र जी का यत्न पूर्वक पूजन करने से मनुश्य संपुर्ण कामनाओं को प्राप्त कर लेता है उससे पस्चिम हनुमत कुंड है और हनुमत कुंड के पस्चिम विभीशन कुंड है उन दोनों में स्नान दान और स्री राम चंद्री जी का पूजन करने से मनुष्य सब कामनाओं को प्राप्त कर लेता है एक समय की बाद है विभीशन आदी ने मुनिवर वसिष्ट से विनेह पुर्वक पूछा हेत पूनिधे विद्वान पुरुष अयोध्या का जो सर्वोत्तम महात्मे बतलाते हैं उसका बढ़न कीजिए वसिष्ट जी ने कहा या अयोध्या नामक उत्तम तेर्थ अत्यंत गुप्त है वसदा सभी प्राणियों के मुक्ष का साधक है इसमें सिद्ध और देवता भी वैश्णो वरत का आश्रे लेकर नाना प्रकार के वेश्ट धारण करके विष्णु लोग की अभिलासा से नित्य निवास करते हैं नाना प्रकार के विक्षों से व्याप्त एवं अनेका अनेक विहंगमों के कलरव से यूगत इस उत्तम तीर्थ में वे सिद्ध और देवता जितंद्री होकर प्राणा याम पुर्वक योगा भ्यास करते हैं इस उत्तम क्षेत्र में निवास करना भगवान विष्णु को सदैव रुचिकर है जिन्होंने अपने समस्त कर्म भगवान विष्णु को समर्पित कर दिये हैं वे विष्णु भक्त यहां मोक्ष प्राप्त कर लेते हैं यहां भगवान विष्णु का निवास है इसलिए या अयोध्या नामक महाक्षित्र अत्यंत उत्तम है, जो मोक्ष अन्यत्र दुर्लब माना गया है, वही यहां सब सिधों और महर्षियों को प्राप्थ होता है, जिसका चित्विश्यों में आसक्त है, और जिसने धर्म का अनुराग त्याग दिया है, ऐसा मनुष्य भी यदि इस छेत्र में मनुष्यों को प्राप्थ हो, तो वह पुना संसार बंधन में नहीं पड़ता, सहस्त्रों जन्मों तक योगा भ्यास करने वाला योगी भी, जिस मोक्ष को नहीं पाता, उसी को यहां मृत्यू होने से मनुष्य प्राप्थ कर लेता है, यह अयोध्या ही उत्तम स्थान है, यही परमपद है, यहां पुन्या विलाशी पुरुसों को विधि पुर्वक यात्रा करनी चाहिए, नियम पुर्वक्षनान और यथा शक्ति दान करना चाहिए, मन को वश्मे करके पविद्र व्रत वाला पुरुष भली भाति यहां की यात्रा संपन करे, आयोध्या में जहां कहीं भी मृत्यू को प्राप्त होने पर धीर पुरुष उत्तम मोक्ष को प्राप्त कर लेता है, वशिष्ट जी का कहा हुआ या महात्मे सुनकर विभीशन आदी सब लोगों का चित अत्यांत निर्मल हो गया, वहां से आगने अकोण में गया कूप नामक तीर्थ प्रसिद है, जो कि संपुर्ण अभीष्ट फलो को देने वाला है, इंद्रियों को संयम में रखकर स्रेष्ट द्विज उसमें स्नान करके या था शक्ती दान दे और पितरों का श्राद्ध करें, तो वह संपुर्ण मनोर्थों को प्राप्त कर लेते हैं, उस तीर्थ में श्राद्ध करने पर नरक में पड़े हुए पितर और पितामय भी विश्णों लोग में चले जाते हैं, सोमवती अमावश्या हो और उस समय वहां पितरों के उद्देश से किया गया श्राद्ध हो, तो वो अक्षय एवं अनंत फल देने वाला होता है, वहां से पुरो भाग में पिशाच मोचन नामक सर्वस्येष्ट तीर्थ हैं, जो की उत्तम फल देने वाला है, उसमें श्ना भाग में मानस नामक तीर्थ हैं, वहां श्नान और दान करने से मनुष्य सब कामनाओं को प्राप्त कर लेता है, मन वाणी और शरीड में जो कुछ पाप होता है, वह सब मानस तीर्थ में श्नान करने से नश्ट हो जाता है, उससे दक्षिन दिशा में तमसा नामक नदी है, जिसमें किया हुआ श्नान और दान सब पापों को हरने वाला है तमसा के सुन्दर तट पर पवित्रात्मा मुनियों के अनेकों स्थान है और मांडव या मुनी का भी पापनाशक आश्रम है जहां से उत्तम तरंगों वाली तमसा नदी प्रकट हुई है वहवन अत्यंद पवित्र है उसके दर्शन से मनुष्यों के सब पापों का नाश हो जाता है वहतिर्थ सब ओर से मनोहर है जहां मांडव या मुनी ने बड़ी भारी तपस्या की जिसके प्रभाव से वहतिर्थ परम पावन हुआ वहां पहले गौतम रिशी का परम पवित्र आश्रम था चवन और पाराशर मुनी का भी पुर्वकाल में वहीं पर स्थान रहा है इसमें किये हुए स्नान, दान और स्ट्राद्ध से संपुर्ण मनोर्थों की सिद्धी होती है मार्क्सिस माज के शुकलपक्ष की पोनिवादिती में वहां काशनान मनुश्यों के लिए विशेश्वल की प्राप्ति कराने वाला है उसके उत्तर भाग में सुन्दर भरत कुंड है जिसने स्नान करके मनुश्य सब पापों से छूट जाता है पुर्वकाल में रघुकूल में उत्पन भरत जी वही नंदिग्राम में निवास करते थे और स्री राम बनवास के बाद निर्मल अंतह करन वाले भरत जी इंद्रियों को सयम में रखकर श्री राम चंदरजी का हरेदय में ध्यान करते हुए वही रहकर प्रजा का पालन करते थे उस कुंड में श्नान करने से बड़ा भारी पुनिय प्राप्त होता है उसके पस्चिम भाग में अति उत्तम जटा कुंड है वहां वन से लोटने पर श्री राम आदी ने अपनी जटाएं कटवाई थी उनके जटा छोड़ने से ही उसका नाम जटा कुंड हो गया वह सब तीर्थों में उत्तम तीर्थ है वहां स्नान और दान करने से मनुसे सब कामनाओं को प्राप्त कर लेता है पुर्व कुंडों में श्री भरत जी का ही पूजन करना चाहिए जटा कुंड में सीता राम और लक्षमन जी का पूजन करना उचित है चैत्रमाज की कृष्ण पक्ष की चतूर दसी को वहां की वार्शिक यात्रा होती है इस क्रकार पूजन करके पुन्यात्मा मनुशिविष्णू लोग में निवास करता है इसके उत्तर में वीर मत्त गजेंद्र का शुबसूचक स्थान है उनके सामने जो सरोवर है उसमें सनान करके जो निश्चित रूप से वहां निवास करता है वह पुर्ण सिध्धी को प्राप्त करता है। लेस मादर भी विग्न का सामना नहीं करना पड़ता। विग्नेश से इशान कोड में श्री राम जन्मस्थान है। इसे जन्मस्थान कहते हैं। यह मोक्षादी फलों की सिध्धी करने वाला है। विग्नेश से पुर्व, वसीष्ट से उत्तर तथा लोमस से पस्चिम भाग में जन्मस्थान का तीर्थ माना गया है। उसका दर्शन करके मनुष्य गर्भवास पर विजय प्राप्त कर लेता है। रामनौमी के दिन वरत करने वाला मनुष्य सनान और दान के प्रभाव से जन्म मृत्यू के बंधन से छूट जाता है। आश्रम में निवास करने वाले तपस्वी पुरुषों को जो फल प्राप्त होता है, सहस्त्रों राजिसुय और प्रतिवर्ष अक्निहोत्र करने से जो फल मिलता है। जन्म स्थान में नियम में इस्थित पुरुष के दर्शन से तथा माता पिता और गुरु की भक्ती करने वाले सत्पुरुषों के दर्शन से मनुष्य जिस फल को पाता है, वही सब फल जन्म भूमी के दर्शन से प्राप्त कर लेता है। सर्यू का दर्शन करके भी मनुश्य उस्फल को पा लेता है। एक निमेश या फिर आधे निमेश भी किया हुआ श्री राम चंदर जी का ध्यान, मनुश्यों के संसार बंधन के कारण भूत अज्ञान का निस्चे ही नाश करने वाला है। जहां कहीं भी रहकर जो मनुश्य मन से अयोध्या जी का स्मरण कर लेता है, उसकी पुनरा वृत्ति नहीं होती। अर्थात, मनुश्य कहीं भी रहे, वहीं बैटकर अगर ध्यान से श्रद्धा पुर्वक अयोध्या जी का स्मरण कर ले, अयोध्या पूरी का स्मरण कर ले अयोध्या का नाम ले ले तो इतने मात्र से ही जन्ममरण के चक्र से मुक्ति मिल जाती है इतनी पावन नगरी है अयोध्या नगरी सर्यू नदी सदा मोक्ष देने वाली है यह जल रूप से साक्षात परब्रम है यह कर्म का भोग नहीं करना पड़ता इसमें श्नान करने से मनुष्य श्री राम का रूप हो जाता है पशू पक्षीमरिक तथा अन्य जो पाप योनी प्राणी है वे सभी मुक्त होकर स्वर्ग लोक में जाते हैं जैसा की स्री राम चंदर जी का वचन है सत्य तीर्थ, क्षमा तीर्थ, इंद्रिय निग्रह तीर्थ, सर्व भूत दया तीर्थ, सत्य वादिता तीर्थ, ज्याना तीर्थ और तपस तीर्थ ये साथ मानस तीर्थ कही गए हैं संपुर्ण प्राणीयों की प्रतित दया करना रूप जो तीर्थ है उसमें मन की विशेश शुद्धी होती है केवल जलसे शरीर को पवित्र कर लेना ही स्नान नहीं कहलाता जिस पुरुष का मन भली भाती शुद्ध है उसी ने वास्तों में तीर्थ स्नान किया है भूमी पर वर्तमान जो तीर्थ है उनकी पवित्रता का कारण ये है जैसे कि शरीड के कोई अंग मध्यम और कोई उत्तम माने गए हैं उसी प्रकार पृत्यवी पर भी कुछ प्रदेश अत्यंत भवित्र है इसलिए भौम और मानस दोनों प्रकार के तीथों में निवास करना चाहिए जो दोनों मेशनान करता है वह परमगती को प्राप्त कर लेता है जलचर जीव जल में ही जन्म लेते हैं और जल में ही मरते हैं परन्तु वे स्वर्ग में नहीं जाते क्योंकि उनका मन अशुद्ध होता है और वे मलिन होते हैं, विश्यों में निरंतर राग होना उनका मल कहलाता है, उन्हीं विश्यों में जब आशक्ति न रह जाए तब उसे मन की निर्मलता कहते हैं, यदि मनुष्य भाव से निर्मल है, उसके अंताकरण में शुद्ध भाव है, तो उसके लिए दान, यग्य, त रप, शौच, तीर्थ सेवा और वेदों का अध्यायन, ये सभी तीर्थ हैं, इंद्रिय समुदाई को वश्मे रखने वाला पुरुष जहा निवास करता है, वही उसके लिए कुरुक्षित्र, नैमिशा, रण्य और पुष्ट करें, यह मानस तीर्थ का लक्षन बताया ग करें, तत्पस्चात, चक्र तीर्थ मेश्नान करके मनुष्य भगवान चक्र हरी का दर्शन करें, उसके बाद धर्म हरी का दर्शन करके वह सब पापों से मुक्त हो जाता है, प्रतेक एकादशी को यह यात्रा शुबकारक होती है, बुध्धिमान पुरुष प्रातय काल उ दर्शन करें, फिर उनके आगे सरोवर में श्नान करके महाविद्या का दर्शन करें, तत्पस्चात, पिंडारक का दर्शन करें, अश्टमी और चतुर्दशी को यह यात्रा फलवती होती है, अंगारक चतुर्थी को पुर्वक्त देवताओं के साथ साथ समस्त कामनाओं क की सिध्иш के लिए विज्ञेश का भी दर्शन करें पुरोवथ प्रात्यकाल उठकर बुद्धिमान पूरुष ब्रह्मकुंड के जल में श्नान करें फिर विशनुंऑ और विश्णु इसलिए वस्त्र सही तिश्नान अवश्य करें। यह यात्रा सब बापों का नाश करने वाली बताई गई है। जो प्रति दिन इस प्रकार शुबफल देने वाली यात्रा करता है। उसकी सो कोटी कलपों में भी पुनराव रित्ती नहीं होती। अयोध्या पुरी सर्वुत्तम स्थान है या भगवान विष्णू के चक्रपर प्रतिष्ठित है। सूती जी कहते हैं कि जो मनुष्य पवित्र चित्त होकर अयोध्या के इस अनुपम महात्म का पाठ करता है। अत्वा जो श्रध्धा से इसको सुनता है वह परमगती को प्राप्थ होता है। अत्वा मनुष्यों को सदा यत्म पुर्वक इसको श्रमण करना चाहिए। ब्रामणों तथा भगवान विष्णू की पूजा करनी चाहिए और अपनी शक्ति के अनुसार ब्रामण के लिए सुवर्ण आदी का दान देना चाहिए। पुत्र की इच्छा रखने वाला पुरुष इस महात्म को सुनकर पुत्र पाता है और जो धर्मार्ती हो तो उसे धर्म की प्राप्ती होती है। जो श्रेष्ट मनुस्य आती विष्टित विधान के साथ वरणित इस धर्मयुक्त आदिक शेत्र के उत्तम महात्म का भक्ति पुर्वक्ष रवण करता है। वह लक्ष्मी से सनात होकर संसार में सब उत्तम भोगों को भोगने के पस्चाद भगवान विष्टित के लोक में निवास करता है। भगवान श्री हरी गरूड जी की पीट पर अपने चरण कमल रखे हुए हैं। माया से ब्रंभचारी डूप धारन करने वाले वामन भगवान स्थल पर और विश्वरूप श्रीत्री विक्रम भगवान आकाश में मेरी रख्षा करें। जिनके घोर अट्टहास करने पर सब दिशाएं गोंज उठी थी और दैत्य पत्नियों के गर्ब गिर गये थे। वे द्यात्य यूथ पतियों के शत्रू भगवान ड्रिसिम्ह, किले, जंगल, रण भूमी आधि विकट स्थानों में मेरी रख्षा करें। अपनी दाढ़ों पर प्रित्वी को उठा लेने वाले यग्यमूर्दी वाराह भगवान मार्ग में परशुराम जी परवतों के शिखरों पर और लक्ष्मन जी के सहित भरत के बड़े भाई भगवान राम चंद्र प्रवास के समय मेरी रख्षा करें। परम रिशी सनत कुमार काम देव से हाईगिरिव भगवान मार्ग में चलते समय देव मूर्थियों को नमस्कार आदी न करने के अपराद से और देवर्शी नारत सेवा पराधों से और भगवान कच्छप सब प्रकार के नर्कों से मेरी रख्षा करें। भगवान धन्वंत्री कुपत्य से जीतेंद्र भगवान रिशब देव सुख दुख आदी भै दायक द्वंदों से यग्य भगवान लोकापवाद से और बलराम जी मनुष्य कृत कश्टों से और श्री सेस जी क्रोध वश नामक सर्पों के गणों से मेरी रख्षा करें। भगवान श्रीकिष्ण द्वयपायन व्यास जी अज्ञान से तथा बुद्ध देव पाखंडियों से और प्रमाद से मेरी रख्षा करें। धर्म रख्षा करने वाले महान अवतार-धारन करने वाले भगवान कलकी पाप बहूल कलीकाल के दोशों से मेरी रख्षा करें। प्रातेह काल भगवान केशव अपनी गदा लेकर, कुछ दिन चड़ जाने पर भगवान गोविंद अपनी बासुरी लेकर, और दो पहर के पहले भगवान नारायन अपनी तीक्षण सक्ती लेकर, और दो पहर को भगवान विश्नु चक्रराज सुदर्शन लेकर मेरी रक्ष रात्री के समय अकेले भगवान पद्मनाब मेरी रक्षा करें। जैसे आग वायू की सहायता से सुखे घासफूस जला डालती हैं, वैसे ही आप हमारी शत्रू सेना को शीगर से जला दीजिए। शत्रू को चूर-चूर कर दीजिए। शत्रू की आखे बंद कर दीजिए और उन्हें सदा के लिए अंधा बना दीजिए। सुर्य आधी ग्रह, धूम केतू, पुछल तारे आधी केतू, दुष्ट मनुस्य, सर्प आधी रेंगने वाले जन्तू, दाढ़ों वाले हिंसक पशू, भूत प्रेत आधी तथा पापी प्राणियों से हमें जो जो भै हो और जो हमारे मंगल के विरोधी हो, वे सभी पूर्ती भगवान, गरूर और विश्वक सेंजी अपने नामोचारण के प्रभाव से हमें सब प्रकार की विपत्तियों से बचाएं, श्रीहरी के नाम, रूप, वाहन, आयूद तथा स्रेष्ट पारसद हमारी बुद्धी, इंद्रिय, मन और प्राणों को सब प्रकार की आपत्तियों से बचाएं, जितना भी कार्य अत्वा कारण रूप जगत है, वह वास्तों में भगवान ही है, इस सत्य के प्रभाव से हमारे सारे उपद्रव नश्ठ हो जाएं, जो लोग ब्रह्म और आत्मा की एकता का अनुभव कर चुके हैं, उनकी द्रिष्टी में भग प्रभावान श्री हरी सदा सर्वत्र सब स्वरूपों से हमारी रक्षा करें, जो अपने भयंकर आट्टाहास से सब लोगों के भय को भगा देते हैं, और अपने तेज से सब का तेज ग्रश लेते हैं, वे भगवान रिसिम्म दिशा विदिशा में नीचे उपर बाहर भीत सब और से हमारी रक्षा करें हे देवराज इंद्र मैंने तुम्हें यह नारायन कवच सुना दिया है इस कवच से तुम अपने को स्वरक्षित कर लो बस फिर तुम अनायास ही सब दैत्य युद्ध पत्यों को जीत कर लोगे इस नारायन कवच को धारन करने वाला पुरुष जिसको भी अपने नेत्रों से देख लेता है अत्वा पैर से छू देता है ततकाल समस्त भायों से वो मुक्त हो जाता है जो इस वैशनवी विद्या को धारन कर लेता है उसे राजा, डाकू, प्रेत, पिशाच, आदी और बागादी हिंशक जीवों से कभी किसी प्रकार कभै नहीं होता हे देवराज, प्राचीन काल की बात है एक कौशिक गौतरी ब्रामभन ने इस विद्या को धारन करके योग धारना से अपना शरीर मरू भूमी में त्याग दिया अब जहां उस ब्रामभन का शरीर पड़ा था, उसके उपर से एक दिन गंधर्वराज चित्ररत अपनी इस्त्रियों के साथ विमान पर बैठ कर निकले, वहां आते ही वे नीचे की और सिर्किये विमान सहित आकास से प्रिथ्वी परगिर पड़े, इस घटना से उनके आचरे की सीमा न रही जब उन्हें बाल खिल्य मुनियों ने बतलाया कि यह नारायन कवश धारन करनी का प्रभाव है तब उन्होंने उस ब्रामभर देव की हड्यों को ले जाकर पुर्ववाहिनी सरस्वती रदी में प्रवाहित कर दिया और फिर स्नान करके वे अपने लोग को चले गए श्री सुकदेव जी कहते हैं हे परिक्षित जो पुरुष इस नारायन कवश को समय पर सुनता है और जो आदर पुर्व किसे धारन करता है उसके सामने सभी प्राणी आदर से जुक जाते हैं और वह सब प्रकार के भयों से मुक्त हो जाता है हे परिक्षित शत्यक्रतु इंद्रने आचार्य विश्वरूप जी से यह वैशनेवी वशटकारो भूत भव्य भवत्रभू भूत कृत भूत भृत भित्भावो भूतात्मा भूत वाहना भूतात्मा पर्मात्माच मुक्तानाम परमागती अव्यया पुर्शा साक्षी शेत्रग्यो अक्षर एवचा योगो-योग विदामनेता प्रधान पुरुषेश्वर, नारसिंगव पूश्रीमान केशव पूरुषोत्तमा, सर्वाशर्व शिवस्थानुर भूदादिर निधर्वया, संभवो भावनो भर्ता प्रभव प्रभुरिश्वर, स्वयंभू शंभु रादित्या, पुस्करा प्रभुतस्त्रिककुपधाम, पवित्रम्मंगलंपरम, इशानह प्राण, दह प्राण, जेश्ठ, श्रेष्ठ, प्रजापति, हिरण्यगर्भो, भूगर्भो, माधवो, मदु सूधन, इश्वरो विक्रमीधन्वी, मेधावी, विक्रमहक्रम, अनुत्तमो दुराधर्ष शुरेष शरनम्शर्म, विश्वरेता, प्रजाभव, अह संवत्सरो व्याल, प्रत्यय सर्वदर्षन, अजसर्वे, स्वरसिध, सिध्धे सर्वादिर्चुत, व्रिशाकपिर मेयात्मा, सर्वयोगविनीश्रित, वसुर्वसुमना, सत्य, समात्मा, सम्मितासम, अमोग, पुंडरी, काक्षो, व्रिशकरमा, अवरिशाक्रिती, रुद्रो, बहुशिराब, अब्रूर, विश्वयोनी, सुचिश्रवा, अम्रित, शाष्वत, स्थानूर, वरारो, हो, महात्रपा, सर्वग, सर्व, विद्भानूर, विश्वक्सेनो, जनार्दन, वेदो, वेद, विद्वित कभी, लोकाध्यक्ष, सुराध्यक्ष, धर्माध्यक्ष, खृता-कृता, चतुरात्मा, चत्रुविध, चत्रद्रष्ट, चत्रभुजा, व्राजेश्रुर भोज, नम्भोक्ता, सहिस्रुल, जगदातिज, अनगो विज्यो जेता, विश्वयोनी, पुनर्व उपेंद्रो वामन, प्रांशुर, मोखा, सुचुरुर्जित, अतिंद्रह, संग्रह, सर्गो, धृतात्मा, अनिय, मोयम, वेद्यो, वेद्य, सदायोगी, वीरह, माधवो, मदू, अतिंद्रियो, महामायो, महुत्साहो, महाबल, महाबुद्धिर, महाविर्यो, महाशक्ति आनिर्देश्यव पूश्रीमा अनिमेयात्मा महाद्रित्रिक। महिश्वासु महीभर्ता श्री निवास सतामकती। अनिरुद्ध सुरानंदो गोविंदो गोविंदाम्पती। मरीचिर्दमनो हंस सुपर्णु भुजुकुत्तमा हिरन्यनाभ सुतपा पद्मनाभ प्रजापती अम्रित्यु सर्व दिक्सिंह संधाता संधिमानस्तिर अजो दूर मर्षड शास्ता विश्रुतात्मा सुरारिहा गुरुडगुर्त मोधामा सत्य सत्य पराक्रमा निमिशो श्रग्वी वाचश्पती रुदारधी अग्रनित ग्रामनी श्रीमा न्यायो नेता समीरण सहस्त्र मुर्धा विश्वात्मा सहस्त्राक्षा सहस्त्रपात आवर्तनोनी वृत्तात्मा सम्रिता संप्रमर्दन अह संवर्तको वह निर्निलोधर निधरह सुप्रसादह प्रसन विश्णूर विश्परवावरिशोदर वर्धनों वर्धमानस्च विविक्त शुरुतिसागर सुभुजोदूर्धरो वाग्मी महेंद्रो वसुदो वसु नैकरू बोब्रिहदुप शिपिविष्ट प्रकाचन ओजस्ते जो दुतिधर प्रकाशात्मा प्रतापन रिधस प प्रताक्षरो मंत्रस चंद्रान्शुर भाष्कर दूति ही अम्रितान्शुद्भवो भानू शशबिंदू सुरेश्वरा ओशधम जगता सेतू सत्यधर्म पराक्रमा भूत्भव्य भवन्नात पवन पावनो नला काम हा काम क्रितकांत काम हा काम प्रदाप्रभु युगा प्रतित प्राण प्राणदो वासो वानुज अपाम्नि धिर्धेश्टानम प्रमत्त प्रतिष्टिता सकंद सकंद धरोधूर्यो बर्दो वायुवाहन वासुदेवो ब्रिहत्भानू रादि देवह पुरंदर अशोकस्तार अनस्तार शूरसोर इर्जनेश्वर अनुकूल सतावर्त पदमी पदमनी भेखचना. पदमनाभो अर्विंदाक्ष्पदमकर्भ शरीरवित्दृम्हार्भव्रितृ धात्मा महाक्षो गरुर अध्वजा. अतुलाशर भोभीमो समयक्यो हविरहरी सर्वलक्षं लक्षण्यों लक्ष्मिवान समितिन जया. विक्षरो रोहितो मार्गो हेतूर्दामो दरसा महिधरो महाभागो वेगवानमेताशना उद्भवाचो भणो देवा स्री गर्भ परमेश्वरा करणम कारणम करता विकरता गहनो गुवा व्यवसायो व्यवस्थान संस्थान स्थान दोध्रुव परहर्थी परमस्पस्तुष्ट पुष्ट असुभेग्षणा रामो विरामो विर्जो मार्गो नेयो नेयो नेया वीर शक्तिमताम्ज्रेष्टो धर्मो धर्मविदुत्तमा व्यकुंठ पुर्ष प्राण शत्रुग्नो व्याप्तो वायुरुधोक्षज रितु सुदर्शन काला परमेश्ठी परिग्रह उग्र सम्वत्सरोदक्षो विश्रामो विश्वदक्षण विस्तारस्थावर स्थानु प्रमाणवी जमव्ययं आर्थो अनर्थो महाकोषो महाभोगो महाधन अनिर्विन्न स्थविष्ट्ववु धर्मयूपो महामखः नक्षत्र lore नक्षत्री चमाचाम समीहन स्वापनहस्वभ सोव्यापीनैकात्मानैक कर्मकृत बत्सरोवस्चलो वस्य रत्नगर्भो धनेश्वर धर्मघूप धर्मकृत्वर्मी सदसक्षरमकृरम अविज्याताा सहस्त्रां सुर्विधाता अकृत लक्षन गबस्ति नेमी सत्वस्थ सिंहो भूत महिश्वर आदि देवो महादेवो देवेसो देव भिरित गुरु उत्तरोगो पतिर्गोप्ता ज्यान गम्या पुरातना शरीर भूत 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 भोक्ता कपिंद्रो भूरिदक्षिन सुमभो अ मित्र प्रमोधन आनंदो नंदो नंद स्यत्यधरमा अत्रिविक्रमा महर्शी कपिला चार्य कृत अग्यो में दिनीपती त्रिपदस्त्रि दशाध्यक्षो महाश्रिंग अकृतांत कृत महावराहु गुविंद सुखेळ कनकांग दी गुयो गभीरो गहनो गुप्तस चक् वेथा स्वांगो अजिता प्रिष्णो दिढ़ संकर्शनो चत वरुणो वारुणो वरिक्ष पुसकराक्षो महामनाह भगवान भगहानन दी वनमाली हलायु था आदित्यो जोती रादित्या सहिश्णोर गति सत्तमा सुधनवा खंड पर्शूर दारुणो द्रविडा प् तिर्गोप्ता व्रिषभाग्चो व्रिषाप्रिया अनिवर्ति निवर्तात्मा संचेप्ताचे मिक्रिच्चिवा श्रीव स्वक्षा श्रीवास श्रीपती श्रीमतामवर श्रीदा श्रीश श्रीनिवास श्रीनिती श्रीविभावन श्रीधर श्रीकर श्रेया श्रीमानल ुदिरनसतर्व तक्षाशुर निशाशाश्व दास्थिर, भूजयो भूशनो भूतिर्वी शोकाश शोकनाशन, अर्चिश मानर चिता कुम्भो विशुध्धात्मा विशोधन, अनिरुद्ध्धु अप्रतिरत प्रद्युम्नो अमिते विक्रमा, ब्रम्यो ब्रम्य। शर्वासुनेलियो नल दरपहाधर पदो दुज़िप्तो दूधरोथा पराजित विश्व मुर्थिर महा मोर्थिर दिप्त मुर्थिर मूर्थिमान अनेक मुर्थिरव्यक्त शतमुर्ति सतानन एको नैक सवक किम यत्तत पद मनुत्तमं लोक बंधुर लोक नाथो माधोवो भक्त वस्ल सुवर्ण वर्णो हे मांगो वरांगश चंदनांगदी वी रहा विश्म शुन्यो घृताशीर चलस्चल अमानी मान दोमान्यो लोकस्वामी त्रिलोक द्रिक सुमेधा मेधजो धन्या सत्यमेधा धराधर तेजो वरिश्य द्वितिधर शर्वसस्त्र भृतामवर प्रग्रहो निग्रहो व्यग्रो नैक श्रिंगो गदाग्रज चतुर मूर्तिस, चतुर बाहुस, चतुर व्युह, चतुर गती, चतुर आत्मा, चतुर भावस, चतुर वेद विदे कपात, समावर्तो, अनिवरितात्मा, दूर जयो, दुरती क्रमा, दूरलभो, दुर्गमो, दुर्गो, दुरावासो, दुरारिहा, शुभांगो लोक, सा महागर्तो महाभूतो महानिधी कुमुदह कुंदरह कुंदह परजन्यः पावनोनिल अमृताशो अमृतवपु सर्वग्या सर्वतो मुख सुलभ सुव्रत सिध्ध शत्रुजी छत्रुतापन न्यग्रोधो दुम्बरो अस्वस्त स्चाणुरांध्र निशूदन अमूर्दिरणगो अचिंत्यो भैक्रित भैनासन अनुर्ब्रिहत क्रिशास्थूलो गोडब्रिन निर्गोडो महान अध्रित स्वद्रित स्वास्य प्राग्वण्षो वंशवर्धन भारभृतिकतितो योगी योगी ससर्व कामद आश्रम श्रमन चाम सुपरणो वायु भाहन धनुर्धरोर धनुर्वेदो दंडोदम इतादमा अपराजिता सर्वसहू नियनता अनिय मोयमा सत्ववांसात्विक सत्य सत्य धर्म परायन अभिप्रयाया प्रियार होर्ः प्रियक्रीत पीर्ति वर्धन विहाय सगतेर जोती सुरुचिर हुद भुग विभू रव कुंडली चक्रे विक्रम्यूर जितिशाशना शब्दातिगा सब्दशह शिशिर अशर्वरीकर अक्रूर पेश लोधक्षो दक्षण चमिणामवर विद्वतमो वितभय पुन्यशवन कीर्तना उत्तारनो दुस्कृतिहा पुन्यो दुस्व प्रनाशना वीरहारक्षण संतो जीवनह पर्यवस्तित अनंत्रूपो अनंत्तस्रिट जित्मन्यूर भयापह चत्रश्टो गभिरात्मा विदिशो व्यादिशो दिश अनादीर भूर्भु ओलक्ष्मी सुवीरो रुजिरांगद जन नो जन जन मादिर भीमो भीम पराक्रमा आधार नीले योधाथा पुस और अब आप सुनेंगे श्रीत तुलसी चालीशा श्रीत तुलसी महराणी करूविने सिरनाई जो मम हो संकट विकट दीजे मात नशाय नमो नमो तुलसी महराणी महिमा अमितन जाय बखानी दियो विष्ण तुमको सन माना जग में चायो सुयस महाना विष्णु प्रिया जय जयति भवानी तिहूं लोक की हो सुख खानी बगवत पूजा करे जो कोई बिना तुम्हारे सफल न होई जिन घर तव नहीं हो या निवासा उस घर कर ही विष्णु नहीं बासा करे सदा जो तव नित सुमिरन तेहिके काज हो या सब पूरन कार्तिक मास महात्म तुम्हारा ताको जानत सब संसारा तव पूजन जो करे कुवारी पावे सुन्दर वर्सु कुमारी करे जो पूजा नित प्रतिनारी सुख संपति से होय सुखारी बृद्धा नारी करे जो पूजन मिले भक्ति होवे पुल कितमन श्रद्धा से पूजे जो कोई भवनिदि से तर जावे सोई कथा भागवत यग्य करावे तुम बिर नहीं सफलता पावे चायो तब प्रताप जग भारी ध्यावत तुमें सकल चित धारी तुमी मात यंत्रन तंत्रन में सकल काज सिद्धी होवे छण में ओश धिरूप आप हो माता सब जग में तव यश विक्याता देवरिशी मुनी और तप धारी करत सदा तव जै जै कारी वेद पुरानन तव यश गाया महिमा अगम पार नही पाया नमो नमो जै जै सुख कारनी नमो नमो जै दुख निवारनी नमो नमो सुख संपति देनी नमो नमो अग काटन चेनी नमो नमो भक्तन दुख हरनी नमो नमो दुष्टन मद चेनी नमो नमो भव पार उतारनी, नमो नमो परलोक सुधारनी, नमो नमो निज भक्त उबारनी, नमो नमो जन काज सवारनी, नमो नमो जै कुमति नशावनी, नमो नमो सब सुख उपजावनी जयती जयती जय तुलसी माई ध्याउं तुमको शीष नवाई निजजन जानी मोही अपनाओ बिगडे कारज आप बनाओ करूं बिनै मैं मात तुमारी पूरण आशा करहू हमारी शरण चरण कर जोरी मनाऊं निशदिन तेरे ही गुडगाउं करहूं मात अब मोपर दाया निर्मल होए सकल मम काया मांगूं मात यही बर दीजे सकल मनोरत पूरण कीजे जानू नहीं कचुनेम अचारा छमहूं मात अपराद हमारा बारह मास करे जो पूजा ता सम जग में और नहीं दूजा प्रतमही गंगा जल मंगवावे फिर सुन्दर शनान करावे चंदन अक्षत पुष्प चढ़ावे धूप दीप नैवेद्य लगावे करे आच मन गंगा जल से ध्यान करे रिदै निर्मल से पाठ करे फिर चाली साकी अस्तुति करे मात तुल साकी यह विधि पूजा करे हमेशा ताके तन नहीं रहे कलेशा करे मास कार्तिक का साधन सोवे नित पवित्र हुई जाही है यह कथा महा सुखदाई पढ़े सुने सो भवतर जाई यह श्री तुलसी चाली सा पाठ करे जो कोई गोविंद सो फल पावही जो मन इच्छा होई तुलसी चाली सा संपूड और अब आप सुनेंगे तुलसी महरानी की आरती हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो धन्य तुलसी पूरण तप कीनो शालिग रामे की बनी पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो धूप दीप ने वेद्य आरती धूप दीप ने वेद्य आरती पुश्पन की वरसा बरसानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो छप्पन भोग छत्ति सोव्यंजन बिन तुलसा हरी एक नमानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पटरानी नमो नमो सभी सखी मैया तेरो यशे गावे भक्ति दाने दीजे महरानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो हरी की पटरानी नमो नमो प्रेम से बोलिए तुलसी मैया की जै दोस्तों अगर आप एकादशी कवरत करते हैं तो एकादशी कब है इस विचे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो चैनल पर वीडियो अपलोड है जरूर उसे आप देख लीजिए मिलती हूं मैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए जैश्री रादे